सोयाबीन में प्रोटीन बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है। तो आज मैं आपके साथ में सोयाबीन के बड़ियों से बनी बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सब्जी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ।
हेलो फ्रेंड्स, मैं Nidhi, मेरे चैनल hope with Nidhi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए फिर से एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। होप ये video आप लोगों को अच्छा लगे। अगर video अच्छा लगे तो video को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं video को।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने गैस ऑन करके एक पैन रखा है, उसमें लगभग दो गिलास पानी बॉयल होने के लिए रखा है, नमक ऐड किया और सोयाबीन की बड़ियों को हमने ऐड कर दिया है। उसके बाद एक जार में हमने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के प्याज और 10 से 15 लहसुन की कलियाँ ली हैं, उसका हमने इस तरीके से पेस्ट तैयार कर लिया है। इधर ये सोयाबीन की बड़ियों को दो मिनट हमने बॉयल कर लिया है, अब वो ठंडा हो रहा है। ये देखिए, तो इसका गर्म पानी मैंने गिरा दिया है और नॉर्मल पानी ऐड करके रख देंगे एक मिनट के लिए, क्योंकि हमें बाद में इसे निचोड़ना है। तब तक हम क्या करेंगे, दो मीडियम साइज़ के टमाटर लेके उसको रफली चॉप किया है मैंने, क्योंकि हमें इसका जो पेस्ट है वो तैयार करना है। तो टमाटर का पेस्ट हो चुका है तैयार और यहाँ पे लहसुन प्याज का भी। यहाँ पे मैंने शिमला मिर्च ली है और ये देखिए प्याज को इस तरीके से टुकड़ों में कट कर लिया है। अब ये जो सोयाबीन है इसको भी हम निचोड़ लेंगे, ये देखिए इस तरीके से। तो ये नॉर्मल पानी ऐड करके जल्दी निचोड़ लेते हैं, अदरवाइज़ गर्म रहता है तो फिर प्रॉब्लम होती है। अब हम क्या करेंगे, गैस ऑन करके एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा तेल, लगभग एक चम्मच। और ये जो हमने प्याज के ये जो पेटल्स हमने कट किए थे ये और शिमला मिर्च के इस तरीके से क्यूब में कट किए हुए टुकड़े, इन सभी को हम फ्राई कर लेंगे केवल दो मिनट के लिए।
जब तक प्याज
प्याज शिमला मिर्च फ्राई हो रहा है, इधर हमने डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर को निकाल लिया है। और ये देखिए सब्जियों को बस हमें दो मिनट तक पकाना है हाई टू मीडियम फ्लेम पे, और बस इन्हें हम निकाल लेंगे। सब्जियों में कच्चापन ना रहे लेकिन उनका क्रंच बना रहे। आप चाहें तो शिमला मिर्च को थोड़ा ज़्यादा पका सकते हैं। और उसके बाद तेल बचा ही हुआ है तो हमने जो सोयाबीन की बड़ियाँ निकाली हुई थी इनको भी हम फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने से एक तो इसका कलर भी अच्छा आ जाता है, लेकिन उससे ज़्यादा अच्छी बात ये है कि इसमें जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आ जाता है, एक मतलब अमेजिंग सा फ्लेवर आ जाता है, इसलिए हम इन्हें थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं, सोंधापन सा आ जाता है। अब हमने इसी कढ़ाई में तेल ऐड किया है, लगभग दो चम्मच। तेल को होने देंगे गर्म, और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा आधा चम्मच जीरा ऐड कर दिया है। और उसके बाद फिर हमने आधा प्याज कटा हुआ फाइन चॉप किया हुआ वो ऐड कर दिया है। बहुत ज़्यादा प्याज नहीं, क्योंकि पेस्ट भी तैयार किया है, सब्जी में भी ऐड करना है। और जो मसाले सूखे निकाले थे वो आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी ऐड करके, और बस तुरंत हमने यहाँ पे जो पेस्ट तैयार किया था लहसुन प्याज का वो ऐड कर दिया है, क्योंकि फिर अगर नहीं कोई चीज़ ऐड करते लिक्विड तो मसाले जल जाते। और टमाटर का जो पेस्ट तैयार किया था वो भी हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब हम इन्हें पकाएंगे ढक के, तो बीच-बीच में चलाते रहेंगे। तीन से चार मिनट हमें मसालों को अच्छे से पकाना है।
पहले हम दो मिनट लो फ्लेम पे पकाएंगे, उसके बाद बीच बीच में हाई टू मीडियम फ्लेम पे मसालों को पकाते रहेंगे। ये देखिए बिल्कुल तेल अलग होने लगा है, पता चल ही जाता है कि हाँ मसाला भुनने वाला है। तो टाइम थोड़ा सा ज़्यादा कम भी लग सकता है। और यहाँ पे आधा चम्मच हमने गरम मसाला पाउडर ऐड कर दिया है, ये देखिए। और बस नमक ऐड कर देंगे, जिससे कि नमक भी अभी पक जाएगा। तो नमक को भी हमने अभी ऐड कर दिया है। आप चाहें तो बाद में भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन अभी ऐड कर दिया है। अंदाज़ा आप लगा लीजिएगा, क्योंकि अभी इसमें ग्रेवी भी ऐड होगी थोड़ी सी। और ढक के फिर से हम इन्हें एक मिनट के लिए पका लेंगे। तो यहाँ देखिए मसाला अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है, क्योंकि जो इसकी ग्रेवी है थोड़ी थिक रहती है। तो आप अपनी चॉइस के हिसाब से ग्रेवी रख सकते हैं, क्योंकि थोड़ा बहुत जब इसमें न्यूट्रीला ऐड करेंगे यानी कि सोयाबीन की बड़ियाँ, तो थोड़ा बहुत वो भी पानी एब्जॉर्ब कर लेती है अपने अंदर। तो इस बात का हमें ध्यान रखना है। और बस हाई फ्लेम पे पहले हम इन्हें पकाएंगे दो मिनट के लिए। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो सब्जी हमने फ्राई की थी प्याज और शिमला मिर्च, और साथ में इन्हें हम ऐड कर देंगे। और साथ में जो सोयाबीन की बड़ियाँ थी वो भी हम ऐड कर देंगे। ऑलरेडी सब्जियाँ पकी हुई हैं, ज़्यादा हमें नहीं पकाना है, तो बस इन्हें हम दो मिनट के लिए और पकाएंगे। ये देखिए इस तरीके से ढक देंगे और बहुत ही टेस्टी सब्जी बन जाती है। फ्रेंड्स, आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सक-, सकते हैं, hope with Nidhi नाम से मेरी आईडी है। और हाँ, एक और मेरा चैनल है explore with Nidhi blogging का, उसका लिंक मैं कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगी, आप उसमें भी जा कर के सब्सक्राइब कर सकते हैं। और ये देखिए सब्जी बन के तैयार है। तो बस इस तरीके से आप ज़रूर एक बार ये ट्राई कीजिएगा, बहुत ही जल्दी बन जाती है, टेस्टी भी बनती है और फ़ायदे तो इसके आप सभी को पता ही हैं। तो बस हमारी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही झटपट बनने वाली ये soyabean ki sabji, सोयाबीन की बड़ियों की सब्जी बनके तैयार है। हमने इसे ढक देंगे गैस ऑफ करके एक मिनट के लिए, इससे कलर अच्छा आ जाता है। तो ये देखिए इस तरीके से आप इसका कलर देखिए, थोड़ी देर रखने के बाद इसका जो, अ, कलर है और भी अच्छा आ जाता है, टेक्सचर भी। तो अब हम इसे करेंगे सर्व। थोड़ी सी हरी धनिया पत्ती ऊपर से ऐड कर देंगे। और ये देखिए इसे आप रोटी, चावल, पूड़ी, पराठा किसी के भी साथ खाएंगे ना, मज़ा आ जाएगी। तो ये देखिए सब्जी बन के तैयार है। मैं तो चली इसे एंजॉय करने। आप इसे कब बना रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको ये सब्जी की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ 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 मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करने में बिल्कुल भी कंजूसी मत कीजिएगा। मिलती हूँ फिर ऐसे ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और ये टेस्टी सब्जी एंजॉय कीजिए। Thanks for watching.